है, ये बच गया रहो, ठीक है। इंपॉर्टेंट इन मॉडर्न फिजिक्स, कुछ कुछ शॉर्ट बना के इसी से ना हम लोग मैं शेयर करूंगा। जैसे आपका ये स्ट्रैटेजी हुआ, important in physics, important in modern physics हुआ, ये सब आप अपना जो शॉर्ट रहे ना अपने फ्रेंड लोग से भी शेयर किया कीजिए, ठीक है। क्लास का वीडियो नहीं बोल रहा हूँ शेयर करने, क्लास का वीडियो आपका वो प्राइवेट रहता है जो आप लोग सिर्फ देख सकते हैं, ठीक है। तो बाकी जो शॉर्ट आए उसको शेयर कीजिए, ठीक है, कोई इश्यू नहीं है, उन लोग को भी मालूम हो, वो सब जान जाएगा तो फिर क्या होगा। तो जो जो इम्पोर्टेंट है पहले वही मैं पढ़ूंगा और जो लेस इम्पोर्टेंट है उसको मैं इग्नोर करूंगा। पहले जो इम्पोर्टेंट है वेव पार्टिकल मॉडर्न फिजिक्स में ही ये आ जाता है। वेव पार्टिकल डुअलिटी अगर देखें इसमें नहीं आता है, लेकिन मैं इसी में लेता हूँ। न्यूक्लियर फिजिक्स से अगर स्टार्ट करें एटम मॉलिक्यूल से इससे, तो न्यूक्लियर फिजिक्स एक्सरे आपका इंपॉर्टेंट होता है, एक्सरे, ठीक है। एक्सरे का प्रॉपर्टीज और function is very important. Number two, ठीक है, ये आपका न्यूक्लियर फिजिक्स में एटमिक एंड न्यूक्लियर फिजिक्स जो आप पढ़िएगा वहां पे देखोगे, ठीक है। तो एक्सरे क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन एक तरह का है ना, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, ठीक है, एक स्पेक्ट्रम में आता है जिसका आपको प्रॉपर्टीज जानना है, उसका यूज जानना है, किस टाइप का होता है और उसका स्पेक्ट्रम का ग्राफ कैसा होता है, तो ये हम लोग पढ़ेंगे एक्सरे के बारे में, ठीक है। रद एटमिक स्ट्रक्चर्स में रदरफोर्ड मॉडल, बोस मॉडल, ये सब आप केमिस्ट्री में जो पढ़े हैं सेम एज it is है, कुछ यहाँ पे नया नहीं है, नया रहेगा तो वो मैं बोल दूंगा। इसमें एक और चीज आ रहा है, वेव पार्टिकल डुअलिटी इसी में ले लेता हूँ, वेव एंड पार्टिकल डुअलिटी, ये भी मॉडर्न फिजिक्स में ही मैं पढ़ाऊंगा। डुअलिटी ये एग्जाम ओरिएंटेड मैं बोल रहा हूँ, दिस इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। Wave particle duality that is high, क्या था, बोस थ्योरी, बोस थ्योरी नहीं, de broglies hypothesis, मेरा दिमाग है, de Broglie hypothesis, de Broglie hypothesis, hypothesis, तो de Broglie hypothesis, okay. Now number three, photoelectric effect, photoelectric effect लिख लीजिएगा, ठीक है, लिख लेना। मॉडर्न फिजिक्स में मेरा क्या क्या इंपॉर्टेंट है, इसमें इलेवन का भी कवर है, ट्वेल्व का भी है, ठीक है। ये इलेवन वाला पार्ट है, ये इसमें ये ट्वेल्व वाला पार्ट है। नंबर फोर, और क्या इंपॉर्टेंट है सर, ठीक है, और कुछ इंपॉर्टेंट है। केमिस्ट्री वाला पार्ट आपको यहाँ पे नहीं फिजिक्स में करने की ज़रूरत है, केमिस्ट्री वाला केमिस्ट्री में कीजिएगा, वो फिजिक्स में भी आप कर लोगे, ठीक है। दो जगह करके टाइम मत वेस्ट कीजिएगा अपना, रिवीजन भी नहीं करना आपको। केमिस्ट्री में जो रिवीजन एटम एटमिक स्ट्रक्चर ये सब पढ़ रहा है, दैट इज सफिशिएंट, ओके। तो photoelectric effect हुआ, और क्या है, और क्या है, कौन बोलेगा, semiconductors and its device.
semiconductor and its device devices devices में क्या है, डायोड एंड ट्रांजिस्टर। क्या पढ़ेंगे, diode diode based diode based जो डिवाइस होगा उसके बारे में पढ़ेंगे। डायोड है एक्चुअली, डिवाइस अगर बोले तो डिवाइस ये नहीं होगा, डिवाइस होगा, अच्छा ठीक है, डिवाइस डायोड्स ऊपर बेस करके लॉजिक गेट, लॉजिक गेट्स और ट्रायोड पे बेस करके होगा, ट्रायोड पे बेस्ड होगा डिवाइस दैट इज ट्रांजिस्टर, ठीक है। लॉजिक गेट और क्या भूल गया, सॉरी, <laughs> रेक्टिफायर, रेक्टिफायर पहले रेक्टिफायर होना, डायोड पे बेस करके जो डिवाइस बनेगा रेक्टिफायर, डायोड यूज हो सकता है as a logic gate rectifier, ठीक है। तो लॉजिक गेट्स, रेक्टिफायर, पहले रेक्टिफायर लिख दिए, ये इंपॉर्टेंट है। ये डिवाइस रेक्टिफायर जो है डायोड से हम लोग बना सकते हैं। तो रेक्टिफायर, लॉजिक गेट्स, ट्रायोड से पे बेस करके डिवाइस है दैट इज ट्रांजिस्टर, ठीक है। ये आपका इंपॉर्टेंट है इन मॉडर्न फिजिक्स। इसके बाहर अगर टॉपिक के बाहर आपका मॉडर्न फिजिक्स में अगर टेन इयर्स देखना शायद ही क्वेश्चन आता है, एटी टू नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन इसी से कवर रहता है। ओके डन, कॉपी कर लीजिए क्योंकि ये शायद भेजूंगा कि नहीं भेजूंगा नहीं मालूम, इंपॉर्टेंट कॉपी कर लीजिए। और जो मैंने बोला है अगर उसको फॉलो कर लीजिए तो आज मैं जहाँ पे हूँ उससे भी आप अच्छी जगह पे रहोगे, ठीक है। बता दूं मेरे स्टूडेंट लोग, ठीक है, एमडी कर चुके हैं बहुत सारे, डॉक्टर ऑफ मेडिसिन नहीं, ठीक है, in dermatology, in various department, chest, skin, ठीक है, और कुछ लोग डीएम करने के लिए भी जा रहे हैं, तो आप लोग से भी उम्मीद है, ठीक है। मैं भी अब मुझे सिर्फ डिग्री ऐड करने बाकी है, डोंट वरी। आप बोले सर आप क्या कर रहे हैं, तो अब मुझे नॉलेज है, डिग्री से ऐड करूँगा और आप लोग को पार्टी दूंगा, जैसे आप लोग को एमबीबीएस मिलेगा तो पार्टी दोगे, ठीक है। कॉपी हो गया, done Manish, done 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 कर दीजिए, डन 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 कर, थाली मत बता, बजाने लगिएगा। <laughs> बोले डन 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 थाली बजने से होता है रिप्लाई। हाँ, और डर लगा कि सब ओलंपिक में जीत रहे हैं, गोल्ड ब्रॉन्ज आ रहा है, कहीं सब थाली ना बजाने लगे। ताली बजाइए ठीक है, ठीक है, थाली बजाइए ना तो चिड़िया उड़िया आप लोग के ऊपर आके <laughs> सीट कर देगी गुस्से से, बहुत परेशान हो रहा है इन्वायरमेंट, ठीक है, व्हाट अ जोक।
हो गया सारा, बोलिए आगे बढ़ते हैं अपने काम की तरफ। तो हम लोग आज पढ़ेंगे semiconductor, ठीक है। semiconductor, इसका इससे रिलेशन नहीं है कुछ भी। semiconductor बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं फ्रॉम मॉडर्न फिजिक्स और फोटो इलेक्ट्रिक्स। और ये पह-, ये जो आपका चारों टॉपिक है इंपॉर्टेंट है, लेकिन सबसे ज़्यादा क्वेश्चन अगर मैं बोलूँ तो semiconductor, photoelectric effect, उसके बाद टू यानी उ-, नीचे से ऊपर के क्रम में जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस होते हैं वो आपके होते हैं। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो हो।